सन 2018 में भारत सरकार द्वारा 60,210 कांस्टेबल की भर्ती निकाली गई थी। यह भर्ती पूरे भारत में स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से पूरी की गई। मात्र भारत सरकार ने पचपन हजार लड़के लड़कियों को नियुक्त किया, लेकिन बचे पाँच हजार लड़के लड़कियों की नियुक्ति नहीं की, जिसके चलते पाँच हजार पद के लिए युवाओं का पिछले 16 महीनों से आंदोलन जारी है। नियुक्ति के मुद्दे पर आज तक सरकार ने कोई सुनवाई नहीं की है, जिसके चलते अब भारतवर्ष से आए तमाम आंदोलनकारी युवाओं ने nagpur के संविधान चौक से दिल्ली तक पैदल मार्च निकालने का मन बना लिया है। पेश हमारे संवाददाता संजय मीरे, इनकी संविधान चौक से ये ग्राउंड रिपोर्ट, ये वतन तेरे लिए में, आइए देखते हैं।
दर्शकों नमस्कार, इस समय में INBCN की टीम संविधान चौक में हम आपको बता दें कि पैरा मिलिट्री फोर्स के ये तमाम जवान हैं जो देश की सेवा करना चाहते हैं और इसके लिए इन्होंने इनके माँ-बाप कई कर्जबाजारी हुए हैं, कई लोगों ने सोना बेचा है, खेत मकान सब बेच बाच के अपने बच्चों को पढ़ाया है क्योंकि देश की सेवा करने के लिए, और इन्होंने ये मुकाम भी हासिल किया था। मगर अफसोस के कहीं केंद्र सरकार की नीतियां कुछ ऐसी आड़ी आई है कि जिसके चलते इन लोगों का जीना हराम हो चुका है। ये तमाम वो नौजवान मेरे साथी हैं जो देश की सेवा करने के लिए पैरामिलिट्री फोर्स में शामिल होने के लिए दिन रात इन्होंने कड़ी मेहनत की है। एक टाइम भूखे रहे मगर अपनी देश की सेवा करने के लिए इनका जज्बा बहुत ही मजबूत है। मगर अफसोस कि इन्हें आखिरकार रोजगार नहीं मिला है, कोई भी नौकरी नहीं मिली है। इस समय में कुछ नौजवान साथी हमारे साथ में आइए, उनसे जानना चाहेंगे। सर, ये बताइए कि किस लिए आज संविधान चौक पे यह आंदोलन किया जा रहा है और आपकी सरकार से क्या मांगे हैं?
सर मैं विशाल, मैं झारखंड से हूँ। मेरा यही विनती सरकार से है कि मैं, मैं भर्ती 2018 में निकली थी, उसमें रिटर्न, फिजिकल, मेडिकल मैंने सब पास किया। उसके बाद उसमें तीन तीन बार मेरिट लगाया गया, जिसमें हम लोग नोटिफिकेशन में मेंशन नहीं था कि तीन तीन बार नोटिफिकेशन, तीन तीन बार मेरिट लगाया जाए, वो मेरिट तीन तीन बार मेरिट लगाया गया, वो गलत किया है सरकार ने, इसलिए हम लोग बाहर हो गए मेरिट से। और ये भी है कि साठ हज़ार दो सौ दस वैकेंसी थी, उसमें से चौवन हज़ार कुछ फिलअप किए गए, पाँच हज़ार अभी भी वैकेंसी खाली है। इसमें हम लोग को भर्ती देनी चाहिए सरकार को। हम लोग इसी यही सरकार से निवेदन करते हैं कि हम लोग को ये मांग सुनी जाए और हम लोग को नियुक्ति दी जाए।
सर, आप बताइए कि आज यहाँ पे ये तमाम जो नौजवान साथी यहाँ पे आए हुए हैं, वे कौन-कौन से स्टेट से आए हुए हैं और क्या कहना चाहते हो आप?
नमस्ते सर, मैं शुभंकर घोष और मैं वेस्ट बंगाल के साउथ दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट से हूँ। पिछले डेढ़ महीने से हम लोग दिल्ली के जंतर मंतर पर प्रोटेस्ट कर रहे थे। उधर हमारा कोई मतलब नतीजा नहीं निकला। सरकार के पास से हमने सोचा था कुछ सुराहा मिलेगा, कुछ नहीं मिला और इसलिए हम लोग nagpur में आए हैं। हम लोग सत्तर दिन तक हमारे अनशन किए, सोचा कि सरकार हमारे बात सुन ले, क्योंकि सरकार तब भी हमारे बात नहीं सुना। इसलिए हमने सोचा कल सुबह छः बजे से nagpur संविधान चौक से दिल्ली तक पैदल मार्च करेंगे, ताकि वो सरकार के कानों में जल्दी से जल्दी खबर जाए और हमारा जो मांग है वो पूर्ण किया जाए। और जो हमारा मांग है कि हम लोग 2018 में जो वैकेंसी निकली थी एसएससी जीडी 2018 general duty paramilitary force के, इसमें सीआरपीएफ, सीआईएसएफ तमाम फोर्स थे और उनमें जो exam थी हम रिटेन, मेडिकल और फिजिकल सब सभी चरण पास कर चुके थे, फिर भी हमें ज्वाइनिंग नहीं दिया। जो पाँच हज़ार जो वैकेंसी थी वो मतलब रख दिया गया और हमसे हम हम लोगों को बाहर निकाल दिया। वो कह रहे थे कि हम लोग एलिजिबल नहीं है, क्योंकि हम लोग एलिजिबल है, हम लोग मेडिकल फिट है, फिर भी हम लोगों को हमारा जो ज्वाइनिंग नहीं दिया। हमारा मांग है कि हमारा मांग जल्द से जल्द पूर्ण पूर्ण किया जाए। हमारा
क्या वजह लगती है आपको, क्यों बाहर किया गया है?
ये बोल रहा है कि corona का हवाला, क्योंकि सर corona का अगर हवाला होता तो हमारा हमारा ऊपर देखते हुए हमें ज्वाइनिंग दे देते दे दिया होता सरकार। सरकार का कुछ और ही मोटिव है लग, लगता है।
कौन कौन से स्टेट से आए हुए हैं आप?
यहाँ पर हम लोग वेस्ट बंगाल, आसाम, झारखंड, बिहार और तमाम स्टेट, ऑल इंडिया स्टेट से है हम लोग।
तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से आ, इनका दर्द उछल रहा है। ये केंद्र सरकार से बार-बार यह मांग कर रहे हैं कि इनको, इनको न्याय मिलना चाहिए, मगर सरकार के कानों में जू तक नहीं रेंग रही है। ऐसे में सरकार का ध्यान अपनी ओर खींचने के लिए ये लोग नागपुर से अब दिल्ली तक के पैदल यात्रा करने वाले हैं और सरकार से मिलके अपनी गुहार लगाने वाले हैं। सरकार यदि इनके और ध्यान देती है, इनको यदि अपने इस कैंप में, इस पैरा मिलिट्री फोर्स में अगर ये इनको रोजगार देती है, तो यकीनन अगर देश का जवान, नौजवान मजबूत होगा तो देश भी मजबूत होगा। बशर्ते देश के नौजवानों के कंधे पर पूरा देश का जिम्मा होता है, उनके कंधों को मजबूत करना ये सरकार का काम है। सरकार इस दिशा में कब काम करेगी, इसके लिए पूरे देश के नागरिकों की निगाहें लगी हुई है। संविधान चौक से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, BCN news, nagpur.
Studio.